गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम है माया और आप जुड़ चुके हैं जनहित की आवाज़ से। आज से करीब सात दिन पहले टीवी, पेपर, इंटरनेट हर जगह नामीबिया से भारत लाए गए चीतों की ही चर्चा थी। हर एक की जुबान पर प्रधानमंत्री narendra modi और इन चीतों की दिनचर्या का जिक्र था, लेकिन अचानक ही ये मुद्दा कहीं गुम सा हो गया। लेकिन चिंता मत कीजिए, हम इससे जुड़ी एक और खास खबर आपको सुनाने जा रहे हैं। दरअसल भारत की सरजमी पर लौटे अब जब इन चीतों को करीब सात आठ दिन हो चुके हैं, ऐसे में इन चीतों का व्यवहार धीरे-धीरे भारत के वातावरण और खान-पान के अनुसार ढलने लगा है। वहीं दूसरी ओर इन चीतों की सुरक्षा का भी बेहद ध्यान रखा जा रहा है, लेकिन फिर भी सुरक्षा व्यवस्था में मुस्तैदी के लिए प्रशासन द्वारा एक और कवायद शुरू की गई है। दरअसल नमीबिया से आए इन चीतों की खास सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जर्मन शेफर्ड प्रजाति के कुत्ते को ट्रेनिंग दी जा रही है। पाँच महीनों के इस जर्मन शेफर्ड प्रजाति के कुत्ते का नाम ईलू है। हो सकता है आपको अजीब लगे या अनसुना सा लगे ये नाम, लेकिन इस जर्मन शेफर्ड प्रजाति के कुत्ते से काम की उम्मीद काफी बेहतरीन ढंग से की जा रही है। इसी बीच एक और खास खबर बॉलीवुड जगत से भी आ रही है, जहां कल यानी कि मंगलवार को हिंदी सिनेमा से जुड़ी एक बहुत बड़ी घोषणा की गई। दरअसल अपने दौर की मशहूर अदाकारा Asha Parekh को इस साल dadasaheb phalke award से नवाजा जाएगा। ये खबर इसलिए भी खास है क्योंकि dadasaheb phalke award का ये सम्मान करीब बाईस सालों बाद किसी महिला को मिलने जा रहा है। वैसे हम सभी के साथ साथ समूचा विश्व उनकी अदाकारी, खूबसूरती, अंदाज और फिल्मों के उनके किरदारों का लोहा मानता है। अगर वाकई में देखा जाए तो इसमें कोई संशय नहीं कि वो इस सम्मान के हकदार हैं। वैसे बॉलीवुड से जुड़ी एक और खबर आ रही है, लेकिन थोड़ी परेशान करने वाली। दरअसल मशहूर अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को सोमवार छब्बीस सितंबर को देर रात अचानक ही अस्पताल में भर्ती कराया गया था। अब तक मिली जानकारी के मुताबिक उन्हें देर रात अचानक घबराहट की शिकायत हुई, जिसके बाद उन्हें तुरंत चेकअप के लिए अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें भर्ती किया गया। हालांकि ऐसा नहीं है कि दीपिका पादुकोण को ऐसी शिकायत पहली बार हुई हो, इससे पहले भी उनके साथ ये हो चुका है। फिलहाल इस खबर के बाद उनके फैंस उनकी तबीयत को लेकर चिंता में हैं। खैर, खबर ये भी है कि अब अभिनेत्री दीपिका पादुकोण बेहतर महसूस कर रही हैं। आखिर में आपके लिए एक और आध्यात्म और हल्की फुल्की राजनीति से जुड़ी खबर। दरअसल ग्यारह अक्टूबर प्रधानमंत्री narendra modi महाकाल की नगरी उज्जैन आने वाले हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री विश्व प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग बाबा महाकाल के भव्य नवनिर्मित कॉरिडोर का लोकार्पण करेंगे। पीएम modi के इस कवायद के बाद इस कॉरिडोर को आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया जाएगा। इस पूरे कार्यक्रम के मद्देनजर सारी तैयारियां तेज कर दी गई हैं और इसी सिलसिले में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में बैठकों का दौर भी जारी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का कहना है कि महाकाल कॉरिडोर अब श्री महाकाल लोक के नाम से जाना जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि महाकाल महाराज से प्रार्थना है कि वो सभी प्रदेशवासियों पर कृपा बरसाएं, आशीर्वाद दें और भौतिकता की अग्नि में दग्ध विश्व मानवता को हमारे देश शाश्वत शांति के पथ पर दिव्य दर्शन कराएं। यही मंगल कामना है। आज के लिए इतना ही। मिलेंगे आपसे अगले बुलेटिन में। तब तक के लिए सुनते रहिए जनहित की आवाज़।